ये तो सिर्फ एक झांकी है। रास्ता रोको बाकी है। ये तो सिर्फ एक झांकी है। रेल रोको बाकी है। ये तो सिर्फ एक झांकी है। रेल रोको बाकी है। ये तो सिर्फ एक झांकी है। रेल रोको बाकी है।
नमस्कार दोस्तों एम्प्लॉय खबर चैनल के एक और नए वीडियो में आप सभी दोस्तों का फिर से एक बार स्वागत है। नेशनल एजिटेशन कमेटी वाशिम महाराष्ट्र में 29 एक 2023 को ईपीएस 95 पेंशनर्स का एक जिला स्तरीय सम्मेलन संपन्न हुआ। कार्यरत कर्मचारी संगठन एनएसी के साथ एमएसईबी के अध्यक्ष प्रभाकर लहाने जी ने इस पूरे सम्मेलन का खर्च उठाया। महाराष्ट्र राज्य स्वाभिमानी विद्युत कर्मचारी यूनियन के नेता टी एम गौली भी इस कार्यक्रम में शामिल हुए। इसी सम्मेलन को देखते हुए श्री एस एस मापारी ने सम्मेलन के लिए निशुल्क तौर पर पवन मंगल कार्यालय की व्यवस्था की। ईपीएस पेंशनर्स ने भारी संख्या में उपस्थित होकर यहां पर शक्ति प्रदर्शन किया व EPFO के अन्यायपूर्ण व्यवहार के प्रति रोष व्यक्त किया। EPFO के विरोध में यहां पर नारेबाजी भी की। यह तो सिर्फ एक झांकी है, रास्ता रोको बाकी है जैसे नारों से यहाँ पर यह सभा गूंज उठी।
ये तो सिर्फ एक झांकी है। रास्ता रोको बाकी है। ये तो सिर्फ एक झांकी है। रेल रोको बाकी है। ये तो सिर्फ एक झांकी है। रेल रोको बाकी है। ये तो सिर्फ एक झांकी है। रेल रोको बाकी है।
माननीय कमांडर अशोक रावत, एनएसी राष्ट्रीय अध्यक्ष, मुख्यालय टीम सहित इस सम्मेलन में उपस्थित हुए। श्री एकनाथ ढले जी ने यहां पर सभी का स्वागत किया। तांत्रिक कामगार यूनियन के अध्यक्ष श्री प्रभाकर लहाने ने भी अपने जोरदार पूर्ण भाषण में कमांडर अशोक रावत जी के कार्य का कार्य की सराहना की और आगे की कार्यवाही के लिए एनएसी के साथ खड़े रहने का आश्वासन भी दिया। महाराष्ट्र राज्य स्वाभिमानी विद्युत कर्मचारी यूनियन के नेता टी एम गौली ने भी अपने प्रभावशाली भाषण में कहा कि उन्होंने एनएसी के कार्य को नज़दीक से देखा है। हम आकोट तहसील के सम्मेलन में भी उपस्थित हुए थे, इसलिए हम यहाँ माननीय कमांडर अशोक रावत साहब जी के साथ खड़े हैं और उनके लिए हर प्रकार का सहयोग करेंगे। राष्ट्रीय महासचिव श्री वीरेंद्र सिंह रजावत, महिला फ्रंट के अध्यक्ष श्रीमती शोभा आरस, पश्चिम भारत के संगठन सचिव सौ सरिता नारखेड़े, महाराष्ट्र के सचिव श्री सुधीर चांडगे, बुल्ढाना जिले के अध्यक्ष श्री प्रकाश मिर्गे, एनएसी के वरिष्ठ नेता श्री हिम्मत राव देशमुख व श्री नामदेव कट्टे के साथ अशोक राव देशमुख दत्ता वानखेड़े जी भी इस कार्यक्रम में उपस्थित हुए। सम्मेलन में राष्ट्रीय अध्यक्ष कमांडर अशोक रावत ने सभी से विस्तार पूर्वक मार्गदर्शन किया व सभी को पेंशन के मुद्दे पर प्रकाश डाला। अपने भाषण में स्पष्ट रूप से आगामी रास्ता रोको आंदोलन और रेल रोको आंदोलन के लिए सभी को कमर कस के तैयार रहने की अपील की। सम्मेलन के अध्यक्ष श्री एस एन आम्बेकर, प्रांतीय अध्यक्ष महाराष्ट्र ने अपने अध्यक्षीय व महत्वपूर्ण भाषण में महाराष्ट्र के नेताओं द्वारा चलाए जा रहे पेंशनर्स बचाओ अभियान की समीक्षा सबके सामने रखी व महाराष्ट्र के सभी नेताओं का अभिवादन किया। एनएसी के चीफ कमांडर अशोक रावत को विश्वास दिलाया कि आपके एक निर्देश पर वह रास्ता रोको, रेल रोको बात तो दूर है, वह किसी भी बलिदान के लिए तैयार है। इस तरह से सैकड़ों की संख्या में पेंशन धारक इस उनतीस एक दो हजार के कार्यक्रम में सम्मिलित हुए और eps 95 पेंशन धारकों को आगे की अपडेट और आगे के आंदोलन के लिए तैयार होने के लिए यहाँ पर जो है अपील की गई है। आई होप ये वीडियो जानकारी आपको पसंद आई होगी। ये वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।